हैllo and welcome back dear students जैसा कि हम लोगों ने लास्ट सेशन में डिस्कर्स किया था कि आपका 3rd यूनिट फिनीश हो गया था और हम लोग general employability skill is study करने वाले हैं जो general employability skill module है वह आपका board के exam में 10 marks का weightage रखता है आपका जो थर्ड यूनिट फिनिस होने के बाद फोर्थ हमने स्टार्ट नहीं किया था कि हो सकता आपका स्लेबस रिडियूस हो वो हम लोग जयम मोडूल के बाद स्टेडी करेंगे नाउ जो 10 मार्क्स आपके जनरल इंप्लोइबिलीटी मोडूल के होते हैं वो आपको सेक्यूर करना और आसान हो जाता है क्योंकि अभी तक कोई हार्ड क्यूशन इससे नहीं पूछा गया है डारेक्ट क्यूशन पूछे जाते हैं अगर आप वीडियोज भी अच्छे से देखते हैं तो आपके यह 10 मार्क्स सेक्यूर हो जाएंगे ठीक है आज हम पड़ने और स्कील और फिट्ट वग्रीन स्कील इससे अगर मैं करूँ कम्विशन की सबसे पहला क्यूशन यहीं आता है वाट इसक्यूशन क्या है रहे हैं आपको कोई रसपाइस करना होता है तो आप क्या करते हो रिप्लाइ कर्ते हो comment box के थिरू ठीक है और हम लोग स्क्वेरी को सोल करने की कोशिश करते हैं so communication अक्चुल में क्या है आप जो message अपने साथी के साथ आप अपने किसी भी कलिक के साथ कोई conversation करते हैं that is communication और वह meaningful होना चाहिए अगर आप कोई भी science language में या symbols की form में अगर systematic rules follow करते हैं और किसी से बात करते हैं ठीक है तो आपका communication कहलाता है communication is an act of conveying meaning from one entity or group to another through use of mutual understood of science यानि कि यहाँ पे mutual understood science symbol से meaning यह है कि communication कब होगा जब जो चीज मुझे आती है मुझे English आती है आपको भी English आती है then हम लोग English में बात कर सकते हैं अगर मुझे मल्यालम नहीं आती है और आप मल्यालम में मेरे से बात कर रहे हैं तो that is not a communication क्योंकि मैं आपको समझ नहीं पाऊंगा तो जो mutual understanding, mutual communication आपके जो science और symbols यूज़ करके अगर हम किसी से भी conversation करते हैं वो आपका communication कहलाता है और effective communication कहलाता है अगर बात करूं communication, communication आपके दो तरीके कहो सकता है verbal और non-verbal verbal that means आप अपने audience के साथ आप अपनी classroom में जो बात करते हैं sounds की form में यानि कि volume है आपका particular syntax follow करना, emphasis यूज़ करना, यह आपका क्या होता है verbal communication होता है अगर वही चीज़ आप अगर non-verbal में देखेंगे तो किसी के भी gesture से या उसकी body language से या उसकी sign language से उसके face expression से ठीक है अगर आप कोई चीज़ समझ जाते हैं वो आपके क्या कहलाता है non-verbal communication कहला सकता है ओके यह return में भी हो सकता है उसने कुछ लिख के आपको दिया आपको कुछ कहा नहीं और आपने उसको study करके पता कर लिया कि वो क्या कहना चाहता है तो these are called आपका non-verbal communication आपको याद रखना है जो verbal and non-verbal communication है वो किस टाइब के होते हैं man जो important factor होता है verbal communication में that is your sound ओके जो non-verbal communication है उसमें आपके face expressions है body posture है emotions है eye contact है उससे हम लोग कोई भी चीज को identify करते हैं ठीक है now हम effective communication क्यों पढ़ रहे हैं क्या learning objects है first of all यह आपका development of entrepreneurs interpersonal skills आपकी जो मैं कहूंगा आपका जो body posture है यहां फिर आपके जो skills है interpersonal skills है meaning है यहां पे कि आपका personal development जो है वो इससे अच्छा होगा and to express the effective with maximum efficiency आप कोई भी चीज को easily elaborate कर सकते हो describe कर सकते हो अगर आपकी skills जो है effective communication skills अच्छी है then ओके और इसमें जो सबसे important factor जो role करता है that is your active listening one of the most critical skills in effective communication is active listening और आज हम इसी पर बात करेंगे active listening पर अगर active listening को आपको समझना है तो यह diagram एनफ है आपको समझाने के लिए मैं बाकी चीजें बाद में elaborate करूँगा अगर आप एक effective communication करना चाहते हो आप एक effective communication का meaning समझना चाहते हो तो that is active listening एक active listener ही एक अच्छा communicator हो सकता है एक अच्छा speaker हो सकता है यह बात ध्यान रखना आपको so active listening से मेरा meaning है आप किसी भी conversation को आप किसी भी अगर आप कोई lecture सुन रहे हैं आप अगर कोई session अटेंड कर रहे हैं कोई seminar अटेंड कर रहे हैं तो सबसे पहले चीज़ है पे अटेंड सब आपको जो classroom में जैसा बहुत सारे बच्चे बाते करते रहते हैं that means that is not active listening और उसका impact आपको result आपको बाद में पता चलता है उस टाइम आपको मस्ती में नहीं पता होता है कि आप क्या मिस कर रहे हो आप अपनी personality development का एक एहम हिस्सा हो रहे हो एक तरीके से okay so active listening से मतलब है आपको जो भी seminar या classroom में या फिर आप कोई meeting या conference अटेंड कर रहे हो तो सबसे पहले चीज़ है pay attention look at what who is talking उस बात पर ध्यान देना है कि कौन आपका speaker है जो कोई आपके सामने हो सकता teacher बात कर रहा है आपके सामने हो सकता boss बात कर रहा है या फिर कोई आपका employee suggestion दे रहा है या feedback दे रहा है जो भी आपका बोल रहा है उस पे आपको ध्यान देना है and do not talk ठीक है अगर कोई communication चल रहा है तो आपको बीच में नहीं बोलना चाहिए conversation complete होने के बाद ही अपना कोई point रखना चाहिए यह आपका active listening का important role है और जो आपका active listening का response है वो इस तरीके से आपके पास आता है अगर आप एक active listening listener है तो आप क्या करेंगे आपने पूरा session अच्छे से समझा है सुना है तो आप questions भी पूछेंगे और जो directions मिली है आपको उनको follow भी करेंगे and visualize what is being said और उस चीज़ को महसूस करेंगे उस चीज़ को visualize करेंगे कि seminar में क्या कहा गया classroom में क्या कहा गया है उस चीज़ को आप visualize करेंगे उस चीज़ को आप समझने की कोशिस करेंगे और बहुत बार मेरे पास query आती है sir क्या English ही जरूरी है effective communication के लिए बिल्कुल ऐसा कोई mandatory नहीं होता है जो language आप use कर रहे हो वो ऐसी होनी चाहिए कि आपको candidate जो है आपके audience जो हो आप पे faith करे आप पे trust करें जो आप बता रहे हो उसको सही से समझे ओके तो आप कह सकते हो उसको effective communication ओके तो बात अगर मैं करूं जो हम लोगों ने अभी active listening की बात की है so active listening में जैसा कि आपको जब भी job opportunities के लिए जाते हो आप काम करने के लिए आप वहां पे देखेंगे कि किस तरीके से आपका job role है employees work करते हैं और एक ऐसा healthy environment होता है जिसमें active listening का बड़ा ही important role होता है जो benefit अगर मैं बात करूं active listener के it help us to build connections इससे आप लोग अपने audience से जुड़ पाते हैं it help us to build trust अगर आप एक active listener है आपने अच्छे से किसी की बात सुनी है तो boss आप में विश्वास रखता है आपका जो clicks है वह आप पे विश्वास करते हैं आपके अंदर एक मैं कहूंगा कि trust build up होता है कि आपके clicks और आपके साथ ही आप पे विश्वास करने शुरू कर देते हैं it helps to identify and solve problems और इससे आपका problems जो है solve easily हो जाती है कैसे result हो जाती है अगर आप एक active listener है तो यानि कि आपने चीजों को अच्छे से समझा है तो आपके जो mind में visualize होंगी उसके related solutions आएंगे वो भी आप respectively अच्छे solutions को find out कर सकते हो आप अपने clicks के साथ उसका discussion कर सकते हैं after the session okay fourth steps to active listening active listening के लिए जो important चार स्टेप्स हैं वो कुछ इस तरीके से हैं first of all contact आपका जो contact आपके participation के साथ आपके आपके जो दोस्त हैं उनके साथ या फिर आपके meeting persons के साथ वो आपका verbal response के साथ non-verbal response होना चीए यानि कि जब भी आप audience को target कर रहे हैं या फिर audience को address कर रहे हैं okay so होना क्या चीए सबके साथ eye contact होना चीए उनको non-verbal आप चीजों को समझा पाओ और active listener का meaning है आप बीच में कहीं नहीं बोलते हैं आपको अगर आप agree है तो आप simple node your head आप अपने head ही ला सकते हैं कि हाँ that means you are agree okay so this is the way you can being a participant of a particular conference or conversation absorb से मेरा meaning है कि आपके पास बहुत सारी चीजें आप वहां पे discuss होती हैं आपके meetings में या seminars में okay classrooms में so चीजों को adapt करना सीखना है तो active listener होना जरूरी है अगर आप active listener है तो आप उन चीजों को adapt करेंगे आप उन चीजों को सीखेंगे अब जोब करेंगे ठीक है reflective feedback reflective feedback का मतलब अगर आपने कोई चीज अच्छे से सुनी है then you can give a feedback और feedback बड़े important होता है क्योंकि feedback से क्या होता है हम अपने weak points पर काम कर पाते हैं अगर हमारे को अच्छे feedback मिलते हैं क्योंकि अगर feedback मिलेंगे तो आप उसको improve करेंगे और आपकी quality और ज्यादा improve होगी confirm कोई भी information जो speaker बोल रहा है उसको आपने अच्छे से सुना है तो आपके लिए ये अच्छा चीज है कि अगर आप उससे agree है तो आप उसस चीज को confirm करेंगे क्योंकि अगर आपने कोई भी चीज attending की है duda seminar attend की है आपने classroom में कोई activity attended की है अगर आपने active listener है और आपने उसको अच्छे तो आप क्या करोगे उसको response करोगे और उसको confirm भी करोगे कि हाँ ये चीज हो सकती है इस तरीके से हो सकती है इसके ये feasible solutions है तो this is the way and अगर आप active listening की related आपकी classroom में activities होती है जैसे story listening games है या active listening skill games है तो वो आपके लिए और ज्यादा impactful होते है story learning listening game से मेरा meaning है जैसे teacher ने कोई sentence start किया और हर एक student जो है उसमें एक नया sentence add करते चला जाता है और finally जो हमारा conclusion निकल के आता है वो एक meaningful अगर story बनती है that means we are good in active listening okay क्योंकि अगर हम लोग active listener है तो हम लोग कुछ meaningful add करेंगे कोई भी student add करेगा कोई sentence तो वो एक meaningful sentence add करेगा और फर्दर जो आपका एक paragraph या एक document create होगा वो आपका एक meaningful और एक अच्छी story create होगी ठीक है तो इस तरीके से आप अपनी जो active listening skills है उनको improve कर सकते हो so next session में हम लोग जो है फर्दर बात करेंगे आपके writing skills पे okay writing skills पे next session में बात करेंगे so keep studying keep learning thank you अगर आपको वीडियोज अच्छे लग रहे है तो अपने दोस्तों के साथ share जरूर करें like करें subscribe नहीं किया तो subscribe जरूर कर ले thank you